Hello friends, welcome back to my channel plant a plant. आज हम देखेंगे कि अजवाइन के प्लांट को कटिंग से कैसे इजीली ग्रो करें। अजवाइन का प्लांट एक मेडिसिनल प्लांट है और ये किसी भी मौसम में इजीली ग्रो हो जाता है। वैसे तो अजवाइन के प्लांट के लिए कोई भी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। आप इसे किसी भी टाइप के सॉइल में लगा सकते हैं। ये एक आउटडोर प्लांट है जिससे फाइव टू सिक्स आवर की सनलाइट रिक्वायर्ड है डेली। आप देख सकते हैं कि इसकी रूट्स बहुत जल्दी डेवलप होती है, लीव्स फटाफट आते हैं, स्टेम्स फटाफट ग्रो होती है, स्टीम जो है बहुत लंबी लंबी रहती है इसकी। आप एक स्टीम से बहुत हेल्दी प्लांट बना सकते हैं। इसके लीफ से ऑर्गेनो पाउडर भी बनाया जाता है। पत्ते सर्दी, खांसी, ज़ुकाम के लिए भी खाए जाते हैं। अजवाइन के पत्तों से काढ़ा भी बनाया जाता है। जैसा आप देख सकते हैं कि मेरा प्लांट कितना हेल्दी है। उसके तने बहुत ज़्यादा बड़े हो चुके हैं और जो साइड में है वो कटिंग्स मैंने काट काट के लगाए थे एक या दो महीने पहले, जो माशाल्लाह से बहुत अच्छा ग्रो हो चुकी है। कटिंग्स लगाने का तो कोई सीज़न नहीं है, पर अगर आप रेनी सीज़न में लगा रहे हैं तो कटिंग्स 110% रिजल्ट देंगी। आप अजवाइन का प्लांट हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हैं। अजवाइन का प्लांट एक ऐसा प्लांट है जो लेस मेंटेनेंस प्लांट है, जिसको ना खाद की ज़रूरत है, पर ये बहुत अच्छा ग्रो। आप देख सकते हैं कि अब ajwain Plant की स्टेम्स और मैंने कुछ हैंगिंग प्लांट में मैंगो का प्लांट लगाया हूँ। ये कॉर्न का प्लांट है जो माशाल्लाह से अच्छा ग्रो कर रहा है। ajwain का प्लांट बहुत ज़्यादा फैल जाता है, जिसको हर महीने आप कटिंग कर सकते हैं। देखिए आप लीव्स ग्रीन, पूरी ग्रीन लीव्स है, बहुत ही कलरफुल, इसकी खुशबू तो बहुत ही अच्छी रहती है। आप जब भी लीफ का इस्तेमाल करें, ग्रीन और फ्रेश लीफ का इस्तेमाल करें और जब भी कटिंग करें तो गमले के साइड में आप उस कटिंग को डाल दीजिए ताकि एक और न्यू प्लांट बने। मैंने फ़िलहाल इसकी कटिंग नहीं किया हूँ कि मुझे वीडियो बनाना था। सो आपने देखा कि ajwain के प्लांट को उगाना कितना ही आसान है, आप घर बैठे बैठे उगा सकते। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बाजू का बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।